आज हम जानेंगे कि एक डूगमा पैनल से दूसरे डूगमा पैनल में पैमेंट ट्रांसफर कैसे किया जाए तो शुरू करते हैं सबसे पहले हम गूगल क्रॉम को ओपन करेंगे इसके बाद इसमें डूगमा पैनल को लोग इन करेंगे अब पास्वर्ड एंटर करके आप इसे ओपन कर लिए जैसा कि आप देख पार हैं मेरे वॉलेट का बैंस पांच चार पीस रुपए है अब हम वॉलेट पर जाएंगे वॉलेट से फंड ट्रांस्फर पर और एड़ पांच पर तेख रहें है जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहां पर मेरे वॉलेट का बनेंस शृप कर रहा है जिसपी डॉगमा मेंबर के वालेट में में पैंच review करना चाहते हैं उसमें उसका dogma ID आप इंटर करेंगे जैसे कि मैं यहां है यहां पर अनुकर dogma ID इसार्ट आप यह सोख़डा करके dogma member का नाम बताएगा कि यह dogma ID किसके नाम से है जैसे कि इसने मेरा नाम बताया है यहां पे और ट्रांसफर के लिए यहां पे जितना amount transfer करना amount में आप एंटर करूँगा और narration में narration देता हूँ dogma test transaction password में आप अपना pin provide करवाएंगे जो आओ कि आपका transaction password भी होता है और submit पे click करेंगे इस पर काई आप देख पाएंगे कि successfully आपके एक dogma wallet से दूसरे dogma wallet प्रांसफर हो जाता है कि home पर click करके आप चेक करेंगे कि आपका पैसा कि डिडेक्ट हुआ है इस्टेंटली ये पैसा दूसरे वालट dogma wallet में चल जाता है थैंक्यू